Good evening all of you. मैं रेणु त्रिपाठी मिश्रा सर की क्लास में आज हम कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे जो कि आपका ऑप्शनल पेपर है। आपका ऑप्शनल पेपर में fundamental of guidance and counselling paper से है, उसके हम कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपका है, निर्देशन प्रक्रिया होती है। पहला ऑप्शन है बाल केंद्रित, दूसरा ऑप्शन है उद्देश्य केंद्रित, थर्ड ऑप्शन है समस्या केंद्रित और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन प्रक्रिया बाल केंद्रित भी होती है, उद्देश्य केंद्रित भी होती है और समस्या केंद्रित भी होती है। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर टू है आपका, निर्देशन प्रक्रिया का उद्देश्य होता है। पहला ऑप्शन है व्यक्तित्व का विकास, दूसरा ऑप्शन है समाजीकरण, थर्ड ऑप्शन है नागरिकता का विकास और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन प्रक्रिया का उद्देश्य की बात करें तो इसमें व्यक्तित्व का विकास करना, समाजीकरण करना और नागरिकता का विकास आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निर्देशन की व्यवस्था की जाती है। पहला ऑप्शन है समस्या की जानकारी, दूसरा ऑप्शन है सहायता करना, थर्ड ऑप्शन है अनुसरण करना और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन की व्यवस्था में समस्या की जानकारी प्राप्त करना, सहायता करने और अनुसरण करने की बात की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निर्देशन एक सहायक प्रविधि है। पहला ऑप्शन है शिक्षण की, दूसरा ऑप्शन है अनुदेशन की, थर्ड ऑप्शन है प्रशिक्षण की और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी की। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी की। निर्देशन एक सहायक प्रविधि के कारण शिक्षण की, अनुदेशन की और प्रशिक्षण की एक प्रविधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निर्देशन एक सुव्यवस्थित प्रक्रिया है। पहला ऑप्शन है औपचारिक, दूसरा ऑप्शन है अनौपचारिक, थर्ड ऑप्शन है ए और बी दोनों और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, दोनों ही। निर्देशन एक सुव्यवस्थित प्रक्रिया है जो कि औपचारिक भी है और अनौपचारिक भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निर्देशन की मुख्य प्रकार हैं। पहला ऑप्शन है शैक्षिक निर्देशन, दूसरा ऑप्शन है व्यावसायिक निर्देशन, तीसरा ऑप्शन है व्यक्तिगत निर्देशन और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन की मुख्य प्रकार में आपका शैक्षिक निर्देशन, व्यावसायिक निर्देशन और व्यक्तिगत निर्देशन आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निर्देशन की अवधारणाएं होती हैं। पहला ऑप्शन है मनोवैज्ञानिक, दूसरा ऑप्शन है सामाजिक, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, दोनों ही। निर्देशन की अवधारणाएं मनोवैज्ञानिक और सामाजिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निर्देशन के अधिनियम होते हैं। पहला ऑप्शन है व्यक्तिगत, दूसरा ऑप्शन है सामूहिक, थर्ड ऑप्शन है विशिष्ट समस्याओं और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन के अधिनियम में व्यक्तिगत, सामूहिक और विशिष्ट समस्याएं आती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निर्देशन सेवाओं में महत्व दिया जाता है। पहला ऑप्शन है मानसिक योग्यता, दूसरा ऑप्शन है सामाजिक कौशल, थर्ड ऑप्शन है व्यक्तिगत क्षमताएं और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन सेवाओं में महत्व दिया जाता है मानसिक योग्यताओं वालों को, सामाजिक कौशल में और व्यक्तिगत क्षमताएं वालों में। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैक्षिक निर्देशन का मुख्य कार्य है। पहला ऑप्शन है योग्यताओं का विकास, दूसरा ऑप्शन है भावी जीवन की तैयारी, थर्ड ऑप्शन है सुधारात्मक शिक्षण व्यवस्था और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। शैक्षिक निर्देशन के मुख्य कार्य में आपकी योग्यता का विकास करना, भावी जीवन की तैयारी करना और सुधारात्मक शिक्षण व्यवस्था की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, आत्मनिर्देशन को महत्व दिया। पहला ऑप्शन है पार्सन ने, दूसरा ऑप्शन है हाइट ने, थर्ड ऑप्शन है बीवर ने और लास्ट ऑप्शन है मेयर्स ने। इसका आंसर है सी, बीवर ने। आत्मनिर्देशन का महत्व बीवर ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निर्देशन प्रतिमान के मुख्य परिवार हैं। पहला ऑप्शन है प्राचीन प्रतिमान, दूसरा ऑप्शन है मध्यकालीन प्रतिमान, थर्ड ऑप्शन है समकालीन प्रतिमान और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन प्रतिमान के मुख्य परिवार में आपका प्राचीन, मध्यकालीन और समकालीन प्रतिमान आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, चूजिंग अ वोकेशन पुस्तक के लेखक हैं। पहला ऑप्शन है जॉन्स एंड मेयर्स, दूसरा ऑप्शन है स्टैग, थर्ड ऑप्शन है पार्सन, लास्ट ऑप्शन है हायट। इसका आंसर है इसका आंसर है C Parson. Choosing a vocation पुस्तक के लेखक पार्सन हैं। चूजिंग ए वोकेशन पुस्तक के लेखक पार्सन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, समायोजन की प्रक्रिया को निर्देशन के महत्व दिया। पहला ऑप्शन है पार्सन ने, दूसरा ऑप्शन है प्रॉक्टर ने, थर्ड ऑप्शन है स्टैग ने और लास्ट ऑप्शन है वुडस ने। इसका आंसर है बी, प्रॉक्टर ने। समायोजन की प्रक्रिया को निर्देशन के महत्व दिया प्रॉक्टर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, निर्देशन की व्यवस्था अधिक प्राचीन है। पहला ऑप्शन है अमेरिका में, दूसरा ऑप्शन है इंग्लैंड में, थर्ड ऑप्शन है भारत में और लास्ट ऑप्शन है चीन में। इसका आंसर है सी, भारत में। निर्देशन की व्यवस्था अधिक प्राचीन भारत में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्र के व्यक्तित्व विकास की आवश्यकता है। पहला ऑप्शन है सामाजिक दृष्टि से, दूसरा ऑप्शन है मनोवैज्ञानिक दृष्टि से, थर्ड ऑप्शन है दार्शनिक दृष्टि से और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है बी, मनोवैज्ञानिक दृष्टि से। छात्र के व्यक्तित्व विकास की आवश्यकता मनोवैज्ञानिक दृष्टि से होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देशन सेवाओं की आवश्यकता होती है। पहला ऑप्शन है शैक्षिक विकास, दूसरा ऑप्शन है व्यावसायिक प्रशिक्षण, थर्ड ऑप्शन है व्यक्तिगत समस्याओं और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन सेवाओं की आवश्यकता शैक्षिक विकास करना, व्यावसायिक प्रशिक्षण देना और व्यक्तिगत समस्याओं का हल करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देशन सेवाओं में कार्यकर्ता की मुख्य विशेषता होती है। पहला ऑप्शन है प्रशिक्षण देना, दूसरा ऑप्शन है समन्वित प्रयास करना, थर्ड ऑप्शन है सेवाएं सतत रखना और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन सेवाओं में कार्यकर्ताओं की मुख्य विशेषता में आपका प्रशिक्षण देना, समन्वित प्रयास करना और सेवाएं सतत रखना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देशन सेवाओं का मुख्य आधार होता है। पहला ऑप्शन है विद्यालय स्तर, दूसरा ऑप्शन है विद्यालय का आकार, थर्ड ऑप्शन है विद्यालय का संसाधन और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन सेवाओं के मुख्य आधार में आपका विद्यालय स्तर, विद्यालय का आकार और विद्यालय के संसाधन इंक्लूड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यालय में निर्देशन सेवाओं के संगठन की में अहम भूमिका होती है। पहला ऑप्शन है शिक्षक की, दूसरा ऑप्शन है प्राचार्य की, थर्ड ऑप्शन है परामर्शदाता की और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त किसी की नहीं। इसका आंसर है बी, प्राचार्य की। विद्यालय में निर्देशन सेवाओं के संगठन की अहम भूमिका प्राचार्य की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देशन संगठन की मुख्य विशेषता होती है। पहला ऑप्शन है उद्देश्य केंद्रित, दूसरा ऑप्शन है समस्या केंद्रित, थर्ड ऑप्शन है बालक केंद्रित और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन संगठन की मुख्य विशेषता आपका उद्देश्य केंद्रित होता है, समस्या केंद्रित होता है और बालक केंद्रित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देशन व्यवस्था में मुख्य कार्यकर्ता होता है। पहला ऑप्शन है मनोवैज्ञानिक, दूसरा ऑप्शन है स्वास्थ्य विशेषज्ञ, थर्ड ऑप्शन है परामर्शदाता और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन व्यवस्था में मुख्य कार्यकर्ता मनोवैज्ञानिक, स्वास्थ्य विशेषज्ञ और परामर्शदाता होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देशन सेवाओं के मुख्य प्रकार हैं। पहला ऑप्शन है आत्म अनुसूची सेवा, दूसरा ऑप्शन है अनुगामी सेवा, थर्ड ऑप्शन थर्ड ऑप्शन है परामर्श सेवा और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निर्देशन सेवाओं के मुख्य प्रकार में आपका आत्म अनुसूची सेवा, अनुगामी सेवा और परामर्श सेवा आता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, परामर्श से की मुख्य अवस्था है। पहला ऑप्शन है परामर्श से पूर्व, दूसरा ऑप्शन है परामर्श के समय, थर्ड ऑप्शन है परामर्श के बाद और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। परामर्श की मुख्य अवस्था में आपका परामर्श से पूर्व भी हो सकता है, परामर्श के समय भी हो सकता है और परामर्श के बाद भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुगामी सेवा का उपयोग करते हैं। पहला ऑप्शन है सूचनाओं का संकलन, दूसरा ऑप्शन है आत्मविश्लेषण, थर्ड ऑप्शन है विश्वसनीय प्रदत्तो हेतु और लास्ट ऑप्शन है आंकलन हेतु। इसका आंसर है डी, आंकलन हेतु। अनुगामी सेवा का उपयोग हम आंकलन हेतु करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्थानापन्न सेवाओं का उपयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है शैक्षिक निर्देशन, दूसरा ऑप्शन है व्यावसायिक निर्देशन में, थर्ड ऑप्शन है परामर्श सेवा में और लास्ट ऑप्शन है सूचना सेवा में। इसका आंसर है बी, व्यावसायिक निर्देशन में। स्थानापन्न सेवाओं का उपयोग हम व्यावसायिक निर्देशन में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्ति के आंतरिक सूचनाओं हेतु प्रयुक्त करते हैं। पहला ऑप्शन है पूर्व सेवा, दूसरा ऑप्शन है शोध सेवा, थर्ड ऑप्शन है आत्म अनुसूची सेवा और लास्ट ऑप्शन है अनुगामी सेवा। इसका आंसर है सी, आत्म अनुसूची सेवा। व्यक्ति के आंतरिक सूचनाओं हेतु प्रयुक्त किया जाता है आत्म अनुसूची सेवा का। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोवैज्ञानिक सूचनाओं में महत्व दिया जाता है। पहला ऑप्शन है व्यक्ति को, दूसरा ऑप्शन है बुद्धि लब्धि को, थर्ड ऑप्शन है मूल्यों को और लास्ट ऑप्शन है अभिवृत्तियों को। इसका आंसर है बी, बुद्धि लब्धि को। मनोवैज्ञानिक सूचनाओं में बुद्धि लब्धि को महत्व दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आत्म अनुसूची का मुख्य चरण है। पहला ऑप्शन है आत्मविश्लेषण, दूसरा ऑप्शन है परामर्श, थर्ड ऑप्शन है अन्वेषणात्मक और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। आत्म अनुसूची के मुख्य चरण की बात करें तो इसमें आत्मविश्लेषण, परामर्श और अन्वेषणात्मक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देशन सेवाओं का आयोजन किया जाता है। पहला ऑप्शन है राज्य स्तर पर, दूसरा ऑप्शन है केंद्र स्तर पर, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही स्तर पर और लास्ट ऑप्शन है किसी पर भी नहीं। इसका आंसर है सी, दोनों ही स्तर पर। निर्देशन सेवाओं का आयोजन राज्य स्तर और केंद्र स्तर पर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माध्यमिक विद्यालयों में निर्देशन सेवाओं की सर्वप्रथम संस्तुति की। पहला ऑप्शन है कोठारी आयोग, दूसरा ऑप्शन मुदालियर आयोग, थर्ड ऑप्शन है राष्ट्रीय शिक्षा नीति और लास्ट ऑप्शन है विश्वविद्यालय आयोग। इसका आंसर है बी, मुदालियर आयोग। माध्यमिक विद्यालयों में निर्देशन सेवाओं की सर्वप्रथम संस्तुति मुदालियर आयोग ने की थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय ब्यूरो का उद्देश्य है। पहला ऑप्शन है भारत में निर्देशन सेवाएं, दूसरा ऑप्शन है निर्देशन आंदोलन करना, थर्ड ऑप्शन है निर्देशन का नेतृत्व करना और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। केंद्रीय ब्यूरो के उद्देश्य की बात करें तो इसमें भारत में निर्देशन सेवाएं, निर्देशन आंदोलन करना और निर्देशन का नेतृत्व करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देशन का मुख्य प्रकार है। पहला ऑप्शन है व्यावसायिक निर्देशन, दूसरा ऑप्शन है शैक्षिक निर्देशन, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, दोनों ही। निर्देशन के मुख्य प्रकार में आपका व्यावसायिक निर्देशन और शैक्षिक निर्देशन आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रमाणीकृत परीक्षा की विशेषता होती है। पहला ऑप्शन है विश्वसनीयता, दूसरा ऑप्शन है वैधता, थर्ड ऑप्शन है मानक यानी कि प्रमाणीकृत और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। प्रमाणीकृत परीक्षा की विशेषता में आपका विश्वसनीयता, वैधता और मानक होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैक्षिक निर्देशन की मुख्य प्रविधियां हैं। पहला ऑप्शन है शैक्षिक परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है निदानात्मक परीक्षण, थर्ड ऑप्शन है बुद्धि परीक्षण और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। शैक्षिक निर्देशन की प्रमुख प्रविधियों की बात करें तो इसमें शैक्षिक परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण और बुद्धि परीक्षण इनकी प्रविधियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा निर्देशन का आधार होता है। पहला ऑप्शन है शैक्षिक समस्या, दूसरा ऑप्शन है व्यावसायिक समस्या, थर्ड ऑप्शन है व्यक्तिगत समस्या और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है ए, शैक्षिक समस्या। शिक्षा निर्देशन का आधार शैक्षिक समस्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक मंदित बालकों की पहचान का आधार होता है। पहला ऑप्शन है बुद्धि लब्धि, दूसरा ऑप्शन है शैक्षिक उपलब्धियां, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है बी, शैक्षिक उपलब्धियां। मानसिक मंदित बालकों की पहचान का आधार आपकी शैक्षिक उपलब्धियां होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिभाशाली बालकों की पहचान का मानदंड होता है। पहला ऑप्शन है शैक्षिक उपलब्धि, दूसरा ऑप्शन है बुद्धि लब्धि, थर्ड ऑप्शन है समायोजन और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है बी, बुद्धि लब्धि। प्रतिभाशाली बालकों की पहचान का मानदंड बुद्धि लब्धि होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक मंदता का मुख्य कारण होता है। पहला ऑप्शन है वंशानुक्रम, दूसरा ऑप्शन है वातावरण, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, दोनों ही। मानसिक मंदता के मुख्य कारण वंशानुक्रम और वातावरण दोनों ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपंग बालक की पहचान का आधार होता है। पहला ऑप्शन है बुद्धि लब्धि, दूसरा ऑप्शन है शारीरिक बाधित, थर्ड ऑप्शन है अधिगम असमर्थी और लास्ट ऑप्शन है समायोजन। इसका आंसर है बी, शारीरिक बाधित। अपंग बालक की पहचान का आधार आपका शारीरिक बाधित होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक मंदित बालकों की श्रेणी होती है। पहला ऑप्शन है शारीरिक बाधित, दूसरा ऑप्शन है अधिगम असमर्थी, थर्ड ऑप्शन है मानसिक बाधित और लास्ट ऑप्शन है संवेगात्मक विक्षिप्त। इसका आंसर है सी, मानसिक बाधित। मानसिक मंदित बालकों की श्रेणी में मानसिक बाधित लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम निष्पत्ति और निदानात्मक परीक्षण से देखेंगे, यानी कि अचीवमेंट एंड डायग्नोस्टिक टेस्ट से कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। निष्पत्ति परीक्षण से जानकारी होती है। पहला ऑप्शन है शैक्षिक उपलब्धियों की, दूसरा ऑप्शन है शैक्षिक कमजोरियों की, थर्ड ऑप्शन है दोनों की और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है अ, यानी कि ए, शैक्षिक उपलब्धि की। निष्पत्ति परीक्षण की जानकारी शैक्षिक उपलब्धि से की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निदानात्मक परीक्षण में महत्व दिया जाता है। पहला ऑप्शन है सही उत्तरों का, दूसरा ऑप्शन है गलत उत्तरों का, थर्ड ऑप्शन है दोनों का और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है बी, गलत उत्तरों का। निदानात्मक परीक्षण का महत्व गलत उत्तरों को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निबंधात्मक परीक्षण की विशेषता है। पहला ऑप्शन है अभिव्यक्ति क्षमता, दूसरा ऑप्शन है सुलेख, थर्ड ऑप्शन है भाषा का उपयोग और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। निबंधात्मक परीक्षण की विशेषता में आपकी अभिव्यक्ति क्षमता, सुलेख और भाषा का उपयोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वस्तुनिष्ठ परीक्षा की विशेषता होती है। पहला ऑप्शन है वैधता, दूसरा ऑप्शन है विश्वसनीयता, थर्ड ऑप्शन है दोनों को और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, दोनों को। वस्तुनिष्ठ परीक्षा में विशेषता उसकी वैधता और विश्वसनीयता दोनों ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संचयी आलेख से जानकारी होती है। पहले ऑप्शन है मानसिक स्तर में, दूसरा ऑप्शन है शैक्षिक प्रगति में, थर्ड ऑप्शन है शैक्षिक उपलब्धि में और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है बी, शैक्षिक प्रगति में। संचयी आलेख की जानकारी शैक्षिक प्रगति में होती है। अब कुछ क्वेश्चन हम measurement of intelligence and creativity से देखते हैं, यानी कि बुद्धि और सृजनात्मकता का मापन से देखते हैं। इसमें है पहला क्वेश्चन, बुद्धि लब्धि का प्रत्यय दिया। पहला ऑप्शन है थर्स्टन ने, दूसरा ऑप्शन है स्पेयरमैन ने, थर्ड ऑप्शन है बीने ने और लास्ट ऑप्शन है गिलफोर्ड ने। इसका आंसर है थर्ड, यानी कि सी, बीने ने। बुद्धि लब्धि का प्रत्यय बीने ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्धि परीक्षणों के मुख्य प्रकार हैं। पहला ऑप्शन है शाब्दिक परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है अशाब्दिक परीक्षण, थर्ड ऑप्शन है प्रयोगात्मक परीक्षण और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। बुद्धि परीक्षण के मुख्य प्रकार में आपका शाब्दिक, अशाब्दिक और प्रयोगात्मक परीक्षण आता है। बुद्धि की प्राथमिक मानसिक योग्यताओं का प्रत्यय दिया। पहला ऑप्शन है गिलफोर्ड ने, दूसरा ऑप्शन है बर्ट ने, थर्ड ऑप्शन है थर्स्टन ने और लास्ट ऑप्शन है स्पीयरमैन ने। इसका आंसर है सी, थर्स्टन ने। बुद्धि की प्राथमिक मानसिक योग्यता का प्रत्यय थर्स्टन ने दिया था, जिसे पीएमए थ्योरी भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा निर्देशन में सबसे अधिक बुद्धि परीक्षण का उपयोग है। पहला ऑप्शन है शाब्दिक परीक्षण में, दूसरा ऑप्शन है अशाब्दिक, थर्ड ऑप्शन है प्रयोगात्मक परीक्षण में और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है बी, अशाब्दिक में। शिक्षा निर्देशन में सबसे अधिक बुद्धि परीक्षण का उपयोग अशाब्दिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सृजनात्मक परीक्षण की रचना की। पहला ऑप्शन है जलोटा ने, दूसरा ऑप्शन है बाकर मेहंदी ने, थर्ड ऑप्शन है मेहता ने और लास्ट ऑप्शन है भाटिया ने। इसका आंसर है बी, बाकर मेहंदी ने। भारत में सृजनात्मक परीक्षण की रचना सबसे पहले बाकर मेहंदी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम वोकेशनल एजुकेशन एंड गाइडेंस से देखेंगे, यानी कि व्यावसायिक शिक्षा एवं निर्देशन से देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, व्यावसायिक निर्देशन का मुख्य उद्देश्य है। पहला ऑप्शन है व्यवसाय का चयन, दूसरा ऑप्शन है व्यवसाय में निरंतर प्रगति, थर्ड ऑप्शन है विषयों का चयन और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। व्यावसायिक निर्देशन के मुख्य उद्देश्य की बात करें तो इसमें व्यवसाय का चयन करना, उसमें निरंतर प्रगति करना और विषयों का चयन करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यावसायिक निर्देशन का विशेष संबंध होता है। पहला ऑप्शन है वर्तमान से, दूसरा ऑप्शन है भविष्य से, थर्ड ऑप्शन है अतीत से और लास्ट ऑप्शन है किसी से नहीं। इसका आंसर है बी, भविष्य से। व्यावसायिक निर्देशन का विशेष संबंध भविष्य से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यावसायिक निर्देशन में विशेष महत्व होता है। पहला ऑप्शन है बुद्धि परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है प्रवणता परीक्षण, थर्ड ऑप्शन है शैक्षिक परीक्षण और लास्ट ऑप्शन है व्यक्तित्व परीक्षण। इसका आंसर है बी, प्रवणता परीक्षण, यानी कि व्यावसायिक निर्देशन में विशेष महत्व प्रवणता परीक्षण पर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यावसायिक निर्देशन में मुख्य सेवा है। पहला ऑप्शन है स्थानापन्न सेवा, दूसरा ऑप्शन है अनुगामी सेवा, थर्ड ऑप्शन है दोनों के ही और लास्ट ऑप्शन है इसमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, दोनों का ही। व्यावसायिक निर्देशन में मुख्य सेवा स्थानापन्न सेवा और अनुगामी सेवा दोनों का ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यावसायिक निर्देशन में विशेष योगदान रहा है। पहला ऑप्शन है डोनाल्ड सुपर का, दूसरा ऑप्शन है जी ई मेयर्स का, थर्ड ऑप्शन है फ्रैंक पार्सन का और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी का। इसका आंसर है सी, फ्रैंक पार्सन का। व्यावसायिक निर्देशन में विशेष योगदान फ्रैंक पार्सन का हुआ है। नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यावसायिक निर्देशन के उपकरण है। पहला ऑप्शन है सामान्य प्रवणता परीक्षण, दूसरा ऑप्शन है विशिष्ट प्रवणता परीक्षण, थर्ड ऑप्शन विभेदीकरण प्रवणता परीक्षण और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। व्यावसायिक निर्देशन के उपकरण की बात करें तो इसमें सामान्य प्रवणता परीक्षण, विशिष्ट प्रवणता परीक्षण और विभेदीकरण प्रवणता परीक्षण ही आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम जॉब एनालिसिस से देख लेते हैं, यानी कि रोजगार विश्लेषण से।
पहला क्वेश्चन है, रोजगार विश्लेषण का उपयोग किया जाता है। पहला ऑप्शन है शैक्षिक निर्देशन में, दूसरा ऑप्शन है व्यावसायिक निर्देशन में, थर्ड ऑप्शन है दोनों में और लास्ट ऑप्शन है किसी में नहीं। इसका आंसर है बी, व्यावसायिक निर्देशन में। रोजगार विश्लेषण का उपयोग हम व्यावसायिक निर्देशन में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोजगार विश्लेषण का मुख्य पक्ष है। पहला ऑप्शन है शारीरिक कार्य, दूसरा ऑप्शन है मानसिक कार्य, थर्ड ऑप्शन है सामाजिक कार्य और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी कार्य। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी कार्य। रोजगार विश्लेषण के मुख्य पक्ष में आपका शारीरिक, मानसिक और सामाजिक कार्य आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोजगार विश्लेषण में सम्मिलित करते हैं। पहला ऑप्शन है पाठ्यवस्तु विश्लेषण, दूसरा ऑप्शन है कौशल विश्लेषण, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी कार्य। इसका आंसर है बी, कौशल विश्लेषण। रोजगार विश्लेषण में कौशल विश्लेषण सम्मिलित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक योग्यताओं का वर्णन ने विभाजन किया है। पहला ऑप्शन है शैक्षिक योग्यताएं, दूसरा ऑप्शन है यांत्रिक योग्यताएं, थर्ड ऑप्शन है दोनों ही और लास्ट ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, दोनों ही। मानसिक योग्यताओं का वर्णन ने शैक्षिक योग्यताएं और यांत्रिक योग्यताओं में विभाजित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृत्तिक निर्देशन में प्रयुक्त करते हैं। पहला ऑप्शन है वृत्तिक शिक्षा, दूसरा ऑप्शन है वृत्तिक वार्ता, थर्ड ऑप्शन है वृत्तिक सम्मेलन और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। वृत्तिक निर्देशन में प्रयुक्त करते हैं वृत्तिक शिक्षा को, वृत्तिक वार्ता को और वृत्तिक सम्मेलन को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृत्तिक विशेषज्ञ यानी कि कैरियर मास्टर की भूमिका होती है। पहला ऑप्शन है वृत्तिक निर्देशन में, दूसरा ऑप्शन है वृत्तिक सम्मेलन में, थर्ड ऑप्शन वृत्तिक प्रदर्शनी में और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी में। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी में। वृत्तिक विशेषज्ञ की बात करें तो वृत्तिक निर्देशन में, वृत्तिक सम्मेलन में और वृत्तिक वृत्तिक प्रदर्शनी में इसकी भूमिका होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम वोकेशनल गाइडेंस सर्विस से देख लेते हैं। व्यावसायिक निर्देशन सेवा का मुख्य प्रकार है। पहला ऑप्शन है अनुगामी सेवा, दूसरा ऑप्शन है स्थानापन्न सेवा, थर्ड ऑप्शन है अनुसंधान सेवा और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। व्यावसायिक निर्देशन सेवा का मुख्य प्रकार अनुगामी सेवा, स्थानापन्न सेवा और अनुसंधान सेवा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शोध सेवा का मुख्य कार्य होता है। पहला ऑप्शन है रोजगार दिलाना, दूसरा ऑप्शन समस्या में सहायता करना, थर्ड ऑप्शन समस्या का समाधान करना और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है डी, उपरोक्त सभी। शोध सेवा का मुख्य कार्य रोजगार दिलाना, समस्या में सहायता करना और समस्या का समाधान करना होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यावसायिक निर्देशन का आंकलन करती है। पहला ऑप्शन है स्थानापन्न सेवा, दूसरा ऑप्शन है अनुगामी सेवा, थर्ड ऑप्शन है शोध सेवा और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी। इसका आंसर है बी, अनुगामी सेवा। व्यावसायिक निर्देशन का आंकलन अनुगामी सेवा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोजगार दिलाना की सेवा है। पहला ऑप्शन है अनुगामी सेवा, दूसरा ऑप्शन है स्थानापन्न सेवा, थर्ड ऑप्शन है शोध सेवा और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त कोई नहीं। इसका आंसर है बी, स्थानापन्न सेवा। रोजगार दिलाना स्थानापन्न सेवा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुगामी सेवा का संबंध होता है। पहला ऑप्शन है वर्तमान कार्य से, दूसरा ऑप्शन है भावी कार्य से, थर्ड ऑप्शन है अतीत के कार्यों से और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त कोई नहीं। इसका आंसर है बी, भावी कार्यों से। अनुगामी सेवा का संबंध भावी कार्यों से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, स्थानापन्न सेवा का मुख्य कार्य होता है। पहला ऑप्शन है समस्या समाधान, दूसरा ऑप्शन है रोजगार दिलाना, थर्ड ऑप्शन है प्रभावशीलता का आंकलन और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है बी, रोजगार दिलाना। स्थानापन्न सेवा का मुख्य कार्य रोजगार दिलाना होता है। आज के टॉपिक का लास्ट क्वेश्चन है आपका, अनुगामी सेवा का मुख्य कार्य होता है। पहला ऑप्शन है रोजगार दिलाना, दूसरा ऑप्शन है समस्या समाधान करना, थर्ड ऑप्शन है प्रभावशीलता का आंकलन और लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है सी, प्रभावशीलता का आंकलन। अनुगामी सेवा का मुख्य कार्य प्रभावशीलता का आंकलन करना होता है। ये तो थे आपके fundamental of guidance and counselling के कुछ क्वेश्चंस। इसका एक पार्ट और आएगा, इसे भी आप ध्यान से देखिएगा। अगर मेरा आपको वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसमें मैं जितने भी पेपर आपके तीनों पेपर हैं इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है अलग-अलग, आप इसको देख सकते हैं। डिस्क्रिप्टिव मोड और ऑब्जेक्टिव दोनों में ही बना हुआ है, आप आसानी से देख सकते हैं। और मैं आशा करूंगी कि आपका पेपर बहुत अच्छा जाए। तब तक के लिए धन्यवाद।